नमस्कार दोस्तों मैं मिंदर सर्मा स्वागत करता हूँ मेरे यूटूब चैनल में आपका उम्मीद करता हूँ आप खुस और स्वस्त है दोस्तों दोस्तों आईए आपको एक और बहुत जबरदस्त वाड़ी वीडियो दिखते हैं जिसमें फकर यूसुफ जई और बारत के रिटायर्ड मेजर जनरल अस्विनी सिवाद जी के बीच उन्होंने हालिया बयान कस्मीर मुद्दे पे और पाकिस्तान और भारत की मिलिटरी मुद्दों पे बहुत अच्छे बाते बताई और उन्होंने पूरा जो सीन है सारा जो कस्मीर में आज जो चल रहा है और कैसे कस पाकिस्तान से आयात किये जाते थे कस्मीर में लोकल बोड़ी के द्वारा तो आईए दोस्तों आपको दिखाते हैं कैसे अस्विनी सिवाद जी ने बहुत ही जबर्दस तरिके से विसलेसन करके बताया कि आज के हालिया बयान और पीच्छे के जो हालिया हालात थे वो भी क कैसे थे और दोनों में फरक बताया और आज कैसे बारत में कस्मीर में कैसे विकास की बेहार बारत सरकार ने ला रखी है और कैसे टूरिजम को वहां बढ़ावा दिया जा रहे कैसे एमस एई आई आई टी वगरह खोले जा रहे हैं लेकिन दूसरी तरफ अगर पीयो के में देखे तो वहां पे आज भी हर सुईदा की कमी पाई गई है और लोगों में हतायात भी बहुत जादा है और ना ही वहां उनको कोई सुईदा मौईया पाकिस्तान की सरकार करवा रही है तो आई ये दोस्तों आपको दिखाते हैं ये पाक मीडिया की एक वीडियो लेटेस् पहले मैं अब से रिक्वेस्ट करूँ है अगर मेरे चैनल पर अगर आप नहीं है तो दोस्तों मेरे चैनल को लाइक सेर और सबस्क्राइब जरूर करें दोस्तों हम वेलकम करेंगे और उनको टैंक्स कहेंगे बहुत शुक्रिया सर अब जैसे कि जनल साब हमारे मतलब बार् के उपर गुजश्टा दिन दो साल हो गए जो स्पेशल स्टेटस को रिमूफ किया गया था मुदी सरकार की तरफ से क्या नजर आ रहे कि हिंदुस्तान ने इन दो सालों में क्या अचीव किया और पाकिस्तान की क्या वीकनिस रही इन लास्ट टू यर्स हम अगर पूरे नजीर को भी कॉंप्लिमेंट करना चाहता हूँ दिसकेशन में पार्ट ले रहे हैं और फकर आज यूजवल यूर अवे दूइंग एक्सिरेंट जॉब नो यह जो बात पताई आर्टिकल थरी सेवन जिरो और थर्टी फाइग एक को अब्रोकेट किया क्योंकि अगर आप करने के बाद बहुत कुछ तरकी हुई है जमून कश्मीर के अंदर जैसा आप जानते हैं जमून कश्मीर के जो हैं दो हिससे हो गे थे एक दो दोनों की यूनियन टेरिक्री बना दी थी एक जमून कashmीर और एक लदाक अलग जाए और इस प्रवीजन में की आने वाले समय म दुबारा यह स्टेट बढ़ेंगी और फिर एलेक्शन होंगी तो जो यह दो भिने दो साल के अंदर हुआ है उसके अंदर जो प्रोग्रस है उसके बारे मैं चंद एक बात बताना चाहूंगा कि एक तो वहां पर ग्रास रूट लेवल पर डेमोकरसी आई है वहां पर पंचा सासों के करीब टर्रिस्ट माने गए हैं यह करीब करीब सावा साल में और उसमें लस्क्रे तोबा जैसे मौमत और हिज्बल मुझाइदीन के जो मेन लीडर थे उनको एक परकार से खतम कर दिया गया और जो रैडिकलाइजेशन हो रही थी साउथ कश्मीर में उसमें भी बह आती थी उसको हवाला से पैसा मिलता था बार से कहीं ये भी है कि आईसाई देती थी और वो फिर गुम्रा करके इन बच्चों से पत्र फिकवाती थी मगर अब वो भी केस आफ पास्ट हो गया क्योंकि जो गुरियत के लीडर थे उनको जेल में बंद कर दिया उनका गेस केस इसी परकार से जो इन फिल्ट्रेशन थी वो भी बिलकुल कम है क्योंकि एक तो बारत और पाकिस्तान के बीच में सीजफायर है अपस में और एक हमारा जो काउंटर इन फिल्ट्रेशन ग्रेड है वो बहुत पुक्ता है और उसके कारण अभी ना के बराबर हुई है इन फि आए हैं वो कोविड नाइंटीन को भी देखते हुए कि आज आपके पास कश्मीर घाटी के अंदर कोई ऐसा होटल नहीं आपको जगह मिल जाए इसी परकार से होटी कंचर में हैं उसके बाद होटल इंडस्ट्री काफी अच्छा कर रही है और कोटेज इंडस्ट्री कर रह हैं तो इसलिए काफी हाद तक इंवेस्ट्मेंट आई हैं ड्वेल्पेंट हो रही हैं इंप्लॉइमेंट आई हैं तो मैं यही कोँगा फकर अपने ओपनिंग रिमार्क्स में कि एक पीस का और एक ड्वेल्पेंट का महौल आया है जमूर कश्मीर में और अभी आने वाले स इसको पूरा स्टेट हूट दिया जाएगा ओके एक रोड मैप है जो की प्राइमिस्टर मोदी ने सभी पार्टी मेंबर से मिलके उनको भी यह बता दिया है कि आने वाले समय में इस तरिके से हम काम करेंगे फकर ओकर बिलकुल बिलकुल सही है जनल साब आपने बिलकुल ड तसावीर लगाई गई हैं यह सारी चीज़े बड़े जोर जोर से हरन बजाए गए गए एक गुजशता दिन इसलावबाद के अंदर उनकी तस्वीरों के पास कड़े हो किया इन चीज़ों से जो कश्मीर काज है उसको कोई फाइदा होता है आप मतलब इस ए डिफेंस अनल होती है अगर वो हमारी मदद चाहते हैं तो जिवर शुक्रिया जनल साब ने काफी तरकी के मवाद्टे और ओपनिंग बता दी है मैं इसको अगर अनबाहिस तरीके से रेखता हूं तो यहां पर अगर हारन बजाओ या मोडी की तस्वीर लगाओ उसको जूते मारो या सेवन हंडर्ड एंट तर्थी तरी देज गिनलो लागडाउन के या इसके अलावा सड़क का नाम तद्दील करो ये दिन भी मना लो और तीज और आप्टिक्स जबके सबस्टिंस जो है वो डिफरेंट तो अगर हम सबस्टिंस की बात करें और आप्टिक्स को एक कराने के लिए तो अनों साइप पर ही हो रहा है पुलिटिकल गोर्नमेंट है और पुलिटिकल गोर्नमेंट का आपको पता होता है उनके डिफरेंट स्टेक्स होते डिफरेंट इंट्रस्ट होते वहां पर भी मुडिर सरकार का ये यहां पर भी हमारे सरकार का ये लेकिन मैं कहता हूं कि यह जो त्री जो त्री तर्टी ट्री डेज जो हो चुके हैं इसके दर्मियान अगर वहां पर इन्वेस्मेंट हुए है वहां पर फूरिजम आया है वहां पर फिल्टिंग बगेरा बन दो चुकी है या ठर्र